अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, क्या हाल चाल है आप सबके। ये सुबह का नाश्ता तैयार हो रहा है, जिस पैन में दूध था उसी में मैंने बाद में चाय बना ली, इसलिए पैन में दूध दूध साइडों पे हो रहा है। खैर क्या हाल चाल है आप सबके। और सुबह छुट्टियाँ ख़त्म होने वाली और ये ऐशियाँ याशियाँ भी ख़त्म होने वाली हैं कि जब चाहे सो जाओ और जब चाहे उठ जाओ। फिर एक रूटीन है, ये है कि एक रूटीन स्टार्ट हो जाएगी कि आपने कितने बजे सोना है और कितने बजे उठना है। तो नाश्ता करके हस्बैंड जो है वो अपने ऑफिस जा रहे हैं।
बाय बाय। पापा मुझे बता
चलो भाई दोबारा।
मम्मा बस सब देख रहे हैं पापा को। बाय बाय लगाओ।
गाड़ी नहीं लग रहा था, कोई जहाज़ जा रहा था। खैर हस्बैंड ऑफिस चले गए और मौसम हस्ब मामूल बहुत अच्छा चल रहा है। I think ये वाला सीज़न बारिशों का ही चलेगा। तो ग्यारह बज रहे थे तो मैंने कहा कि उस हेल्पर के आने से पहले पहले मैं ज़रा दोपहर का खाना बना लूँ। और मेरी आदत है कि मैं खाना बना लिया करती हूँ ताकि फिर एक अच्छे से घर की सफाई नीटली हो जाए। तो यहाँ पे मैं आज बनाने जा रही हूँ चने का पुलाव। और जब आप ये चने का पुलाव अगर मेरे तरीके से बनाएंगे ना तो आप जो है वो चिकन को, बिरयानी को और हर तरह के चावलों को भूल जाएंगे। आप लोगों को बहुत मज़े का पुलाव बनेगा क्योंकि मेरे बच्चों को बहुत पसंद है। जब बच्चों को चीज़ पसंद होती है तो समझो कि सबको पसंद होती है। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन मैं ज़्यादा तीन पाव के करीब चावल है, किलो से कम ही है क्योंकि हमारी फैमिली को इतनी बड़ी नहीं है। तो उसमें मैंने एक बड़ा सा प्याज जो है वो ब्राउन होने के लिए डाल दिया गरम तेल में। और हमेशा गरम तेल में प्याज डालने चाहिए ताकि वो एक अच्छा सा क्रंची से ब्राउन हो। तो यहाँ पे मैं डाल दूँगी लहसुन अदरक का पेस्ट भर के एक चम्मच के, और एक हाथ में मेरे मैंने ट्राईपोड नहीं यूज़ किया, कैमरा भी मेरे हाथ में ही है तो मैनेज कीजिएगा। तो इसको भी दो से तीन मिनट आपने लहसुन को लाजमी जो है वो कुक करना ही करना होता है। तो जब ऐसे ब्राउन हो जाएगा, अच्छा ये कैमरे में ज़्यादा ब्राउन नज़र आ रहा है लेकिन सामने से थोड़ा कम ब्राउन है, तो आप इसमें भर के एक टेबल स्पून डाल देंगे ज़ीरा, और ये जस्ट ज़ीरा जा रहा है। आपने कहीं बच्चे हमारे जो होते हैं ख़ास तौर पे वो ना चाह रहे होते हैं कि हमारे चावलों में कुछ ना आ रहा हो, तो इसमें कुछ नहीं आएगा लेकिन फ्लेवर बहुत आएगा। तो यहाँ पे जो है वो मैंने एक टमाटर डाल दिया है।
दो टमाटर डाल दिए हैं बड़े। अच्छा जो मैंने चने बॉयल करके रखे हैं ना, उनके मैंने पानी इतना बॉयल किया है कि जो मेरे चावलों का पानी है ना, तकरीबन उतना उनमें वो ये बॉयल किए हुए चनों में मैंने किया है ताकि फ्लेवरफुल चावल बने। मतलब जो चनों का पानी है, वही मैं चावलों में डालूँगी। तो यहाँ पे टमाटरों के साथ ही मैंने जो है वो चने डाल दिए हैं और इनको भी मैं अब अच्छे से भूनूँगी मीडियम से कम फ्लेम पे। और ये देखिए इन्होंने ऑयल छोड़ दिया और अब मैं जो चनों में मेरा पानी था, मैंने एक्स्ट्रा पानी डाला था जो चावलों में हमें डालना होता है ताकि एक अच्छा सा फ्लेवर आए। तो चावलों के मुताबिक मैंने पानी डाल दिया, अगर कम हो तो आप थोड़ा सा दूसरा पानी भी डाल सकते हैं। तो चावलों के हिसाब से पानी जाता है, वो तो मेजरमेंट हर एक को आ रही होती है। तो चावल बॉयल होने पे तो मैंने इसमें डाल दिए हैं जी चावल डाल दिए हैं। और इसको बस हल्का सा जो है वो मैं मिक्स कर दूँगी और इसके साथ ही जो है वो मैं डाल दूँगी चावलों के साथ ही नमक डाल दूँगी। और नमक जो है वो डाल के मतलब मैंने तड़के में नमक नहीं डाला था, मैंने अब जब चावलों का पानी को बॉयल आया अब इसमें नमक जाएगा हस्ब ज़ायका। तो नमक डालने के बाद जो है वो मीडियम से कम फ्लेम पे मैं इसको रख दूँगी पकने को। अच्छा अगर आपके चावल थोड़े आपको लगे कि दम में नरम है तो आप उस पर ना सूखा जो पानी वाला रोटी वाला रुमाल होता है, आप उसका दम लगा दिया करें। और अगर आपको लगे कि पानी जो है वो कम है तो उस ही रुमाल को आप गीला करके दम लगा दिया करें। लेकिन मेरा खैर अभी ऐसा कुछ नहीं है, तो पानी ड्राई हो गया चावलों का, तो अब दम के काबिल हैं चावल। तो अब मैं इस पर दम लगा दूंगी तकरीबन पंद्रह मिनट का। और फ्लेम नीचे बिल्कुल ज़ीरो है, लो से लो के मुताबिक है, ज़ीरो लो है, मतलब बहुत कम है। तो अब इसको पंद्रह मिनट के लिए दम पे लगा रही हूँ और दम पे पंद्रह मिनट के बाद मेरे चावल जो है वो पक के रेडी हैं कुछ इस तरह से। और ये खिला खिला एक एक चावल है और ये चावल हमारे ख़ुद के ही वहाँ से जहाँ हमारी ज़मीन है वहाँ से आए हुए हैं। तो बहुत अच्छे चावल हैं, लेकिन थोड़े छोटे हैं, लेकिन फ्लेवरफुल और टेस्टी चावल है। खुशबू एक अच्छी बहुत आ रही होती है और अभी भी बहुत अच्छी आ रही है। तो ये चना पुलाव बनाने का बहुत ईजी तरीका है। और जब आप मतलब चनों में पानी इतना डालें कि जो आपने चावलों में डालना है उसी में वो बॉयल हो और फिर भी पानी बच जाए अच्छे से, जब वो डाल के आप चने का पुलाव बनाएंगे तो वो बहुत फ्लेवरफुल बनेगा। और ये चने का ज़ीरा पुलाव समझे, इसमें आप चाहें तो साबुत गरम मसाला ऐड कर सकते हैं ज़ीरे की बजाय। और that's it, बहुत मज़े का पुलाव आपका बन के रेडी हो जाएगा। तो अभी जो है वो अबीहा को जो है वो भूख लग रही है खुशबू से, तो कह रही है कि मम्मा ले आएँ। तो मैं किसी काम से अंदर गई तो ये खुद ही डालने के लिए आ गई, तो मैंने कहा आप हटें, मैं खुद आपके लिए डाल के लेके आती हूँ। तो ये जो है वो जानबूझ के चमचे को हिला रही थी कि मम्मा को लगे चावल टूट रहे हैं, तो कहती नहीं मम्मा मैं एक्टिंग कर रही हूँ। तो ये हट के चली गई है और मैं चावल बच्चों के लिए और अपने लिए, मुझे भी खैर खुशबू से भूख लग रही थी। तो अभी जो है तकरीबन बज रहे हैं, डेढ़ बज रहा है दिन का, तो भूख चावलों की खुशबू से लगी है, अदरवाइज़ मुझे लगी नहीं हुई थी। तो चावल अभी बैठ के जो है वो हम लोग लंच करेंगे और चावल बन के तैयार हैं और उसके बाद जो है वो बच्चों की जो है वो सिपारे वाली बाजी आ जाएगी पढ़ाने के लिए। तो आज अभी इनकी ये ट्यूशन की भी दो चार दिन छुट्टियां हैं तो बिल्कुल स्कूल के चार पाँच दिन जो है ना इनकी फुल आज़ादी के दिन हैं। तो लेकिन अभी मुहर्रम चल रहे हैं, अगर मुहर्रम नहीं होते तो फिर हम लोग कहीं घूमने ही चले निकल जाते, लेकिन अभी मुहर्रमों के दिन है तो नहीं, कहीं नहीं जा रहे, क्योंकि ये दिन है कि आप बैठ के इबादत करें, अल्लाह को याद करें अपने, और अजीब सा एक दिल में जो है वो सोगवारी सी चली होती तो कोई इंजॉयमेंट का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो इसलिए बच्चे चार पाँच दिन घर पे ही हैं, ना ट्यूशन जाएंगे ना स्कूल जाएंगे, लेकिन उसके बाद इनके स्कूल इंशाल्लाह ट्यूसडे से रेडी हो जाएंगे। तो हम सब ने जो है वो खाना वाना खाया और अब आते हैं आज की बात पे। बात ये है कि जैसे यूनिवर्सिटी का वाक़या चल रहा है और हर यूट्यूबर जो वो धड़ाधड़ उसको चटपटी ख़बरें लगा के बना के पेश कर रहा है। सही है, बात बहुत गलत है, लेकिन जो यूट्यूबर्स इतनी चटपटी जो है वो बातें बना के बता रहे हैं, उनको ये सोचना चाहिए कि जो मुश्किल से औरतों को मौके मिलते हैं, हर कोई डरेगा और जो ज़ाहिर वहाँ पे पढ़ने वाली सारी बच्चियों के साथ वो नहीं गुज़रा होगा बुरा टाइम जो कि जितनों का वो ज़िक्र किया जा रहा है। तो जो अच्छी बच्चियाँ हैं या जिनको मतलब मुश्किल से पहले आज़ादी मिली है पढ़ने की, वो भी उनसे छीन ली जाएगी। तो यूट्यूबर्स अपने व्यूज़ के लिए इतनी चटपटे मसाले लगाने की जो है वो ज़रूरत नहीं है। थंबनेल इतने अजीब किस्म के बनाते हैं कि बंदे को देख के शर्म आती है। तो ये टाइम किसी पे भी आ सकता है, अल्लाह किसी की बेटी पे ये टाइम ना लेके आए। हमारे इदारों को चाहिए कि स्ट्रिक्टली इस पे जो है वो देखें इस केस को, लेकिन ये है कि जो यूट्यूबर है अपने व्यूज़ के लिए बहुत चटपटे थंबनेल बना रहे हैं, ज़रा अवॉइड करें। आपको क्या पता कि उन घरों पे क्या गुजरी होगी, या मतलब जो बच्चियों को मुश्किल से मौके मिलते थे वो भी जो है वो छिन जाएंगे। और दूसरी बात, अब मैं बच्चियां हों या ऑफिस में काम करने वाली, किसी भी इदारे में काम करने वाली ख़वातीन हैं, जब भी आपको कोई ब्लैकमेल करता है ना तो आप नो कहें, आप किसी के ब्लैकमेलिंग में मत आएँ। आपको अल्लाह की ज़ात पे यकीन नहीं है, आप अल्लाह पे छोड़ दें और उस बंदे को या उस को बेनकाब लाज़मी करें, मतलब कॉन्फिडेंस लेके आएँ। ज़्यादा से ज़्यादा आप वो जगह छोड़ दें, लेकिन कभी भी जो है वो आप किसी की ब्लैकमेलिंग में ना आएँ। और भरपूर आपको जो है वो अपनी, एक तो आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए, दूसरा जब आप किसी को नो बोलेंगे ना कॉन्फिडेंटली, तो अगले बंदा भी जो है उसको पता चलेगा कि ये कोई कमज़ोर औरत, कमज़ोर बच्ची, कमज़ोर लेडी नहीं है। तो जितने भी आप कभी ब्लैकमेल ना हो, आप पढ़ रही हैं, आप ऑफिस में हैं, आप किसी भी मतलब ऐसे ओहदे पे हैं जहाँ पे आपको ब्लैकमेल किया जाता है, तो आप फ़ौरन से नो कहें। नो कहना सीखें। जब आप नो कहेंगे अपने अल्लाह पे यकीन रखते हुए, तो यकीन जाने आपके गैबी मदद लाज़मी पहुँचेगी। तो कभी ब्लैकमेल ना हो।
और वालदैन को चाहिए कि हमेशा अपने बच्चों की खबर रखें और बच्चों को चाहिए कि आप अपने आप को इतना काबिल बनाएं या कि आपको कोई ब्लैकमेल कर ना सके और हमेशा ब्लैक मेलिंग पे आपने नो कहना है। तो जो भी सुन रहे हैं उनका इस बारे में क्या राय है, अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट बॉक्स में लाजमी कीजिएगा। और आप जहाँ भी हैं अपनी इज़्ज़तों की हिफाजत करके रहें और नो कहना सीखें और कॉन्फिडेंस रहें और अल्लाह पे यकीन रखें।